हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? htet के नोटिफिकेशन के बाद मुझे पता है बहुत सारे बच्चों के दिमाग में कंफ्यूजन चल रहा है कि how to start the study now and how to cover the syllabus, क्या सब्ट्रैक्ट हुआ है, क्या ऐड हुआ है, है ना। So many questions are running in your minds. तो मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल रिलैक्स करने आई हूँ आज, ठीक है। बिल्कुल भी आपको पैनिक नहीं होना। मैं कुछ सजेशन दूंगी, मैं कुछ आपसे syllabus डिस्कस भी करूंगी और कैसे कवर करना है वो भी मैं आपको थोड़ा मोटिवेट करूंगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ज़्यादा टाइम मैं बिल्कुल भी नहीं लेने वाली हूँ ताकि आप अपनी पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस कर पाएँ, ठीक है। ये एक छोटी सी वीडियो सिर्फ आप लोगों को रिलैक्स करने के लिए है। सिलेबस में इन्होंने क्या किया है, सिलेबस में वो दो कॉम्प्रिहेंशन डालेगा। पहले क्या होता था, पंद्रह क्वेश्चन आते थे जिसमें आपकी ग्रामर पोर्शन आ जाता था एक तो, ठीक है, एक आपका वोकेबलरी पोर्शन कुछ है एक ऐड कर देते थे, यही चीज़ें होती थी ना। अब क्या कर दिया इन्होंने, उस, उस अब पैटर्न से थोड़ा बाहर आ जाओ। अब यहाँ पे उन्होंने दो अनसीन प्रोज पैसेजेस डाल दिए, ठीक है। अब जो वो प्रोज पैसेज हैं कितने नंबर के हैं ये इन्होंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया, तो आप मान के चलिए मतलब कि तीन नंबर के भी हो सकते हैं, चार नंबर के भी हो सकते हैं, पाँच नंबर के भी हो सकते हैं, ठीक है। अब क्या हुआ कि तीन नंबर अगर आ रहे हैं तो तीन तीन नंबर छः नंबर हो गए, और उसके बाद हमारे पास नौ नंबर बच गए। नौ में से फिर ये पैडागोजी और लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन प्रोफिशिएंसी देखेगा, टीचिंग भी देखेगा, तो डिपेंड करता है, वेरिएशन आपको बहुत सारी मिल सकती है। इसलिए कहीं पर भी हम ये मान के नहीं चल रहे श्योरिटी के साथ कि कौन सी चीज़ कितने नंबर की आएगी, ठीक है, पहली बात तो। दूसरा क्या है, देखो दो अनसीन पैसेज हैं, अनसीन पैसेज आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो। बताओ कोई मुश्किल है इस चीज़ में क्या? आपको एक पैराग्राफ मिल रहा है, उस पैराग्राफ में से आपको क्या करना है, क्वेश्चंस फाइंड आउट करने हैं। कुछ क्वेश्चन तो उस पैराग्राफ से रिलेटेड हो सकते हैं, एक या दो नंबर की ग्रामर आ सकती है, या वर्बल एबिलिटी पे आपको उसमें क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। हो सकता है आपको वहाँ पे ग्रामर के और साथ में वोकेबलरी के एक दो चीज़ें डाल दे कि भाई इसका सिनोनिम बताओ, पैराग्राफ में से एंटोनिम बताओ, इस फ्रेज़ का मीनिंग बताओ, है ना, आप इस सब्स्टिट्यूशन का मीनिंग बताओ। तो यहाँ पे बिल्कुल भी आप पैनिक ना होइए, बिल्कुल इजी पोर्शन है। आपको क्या करना है, कॉम्प्रिहेंशन सोल्व करना है, पैसेज सोल्व करना है। आ गई बात समझ में। सेकेंड थिंग हमारे पास आती है पेडागोजी ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट। अगर आपने कभी सी टेट दिया है, के वी एस दिया है, तो आप उनको देखना एक बार पेपर्स को, एक ही पेपर देख लेना, ज़्यादा पेपर मैं कह ही नहीं रही हूँ आपको कि सारे पेपर निकालो फिर गो थ्रू करो फिर आप एनालाइज करो और उसके बाद आप स्टार्ट करो, तो बहुत लेट हो जाएगा। आप सिर्फ एक करो, एक पेपर उठा करके देखो, उसमें देखो पैडागोजी का लेवल क्या होता है। बहुत ईजी लेवल होता है पैडागोजी का, जो साइकोलॉजी है उससे अलग होती है pedagogy. Now you have to read the mind of children.
उस पॉइंट ऑफ व्यू से सोच करके आंसर करने हैं आपने, ठीक है। जैसे कि और मैं इसमें एक हिंट क्या दूं आपको, एक सजेशन क्या दूं आपको, कि आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं, ठीक है, उन चार ऑप्शंस में से जो भी आपका सबसे पोलाइट आंसर बनता है आप उसको चूज़ कीजिए। मैं गारंटी से कहती हूँ कि आपका वो आंसर करेक्ट मिलेगा, क्योंकि पेडागोजी में ना हमें क्या करना है, बच्चे के लेवल को देख करके रिएक्ट करना है एज अ टीचर, कि अगर वो गलत डायरेक्शन में जा रहा है तब आप कैसा स्टेप उठाएंगे, शोर कर रहा है तब कैसा स्टेप उठाएंगे, चोरी कर ली तब क्या करेंगे, सो मैनी क्वेश्चंस, ठीक है। और वहाँ पे आपको कैसे रिएक्ट करना है, बिल्कुल पोलाइट, वहाँ पे गुस्सा नहीं करके दिखाना, आपको बच्चे को मारना नहीं है, पनिशमेंट नहीं देनी है, आपको इन आंसर्स को अवॉइड करना है। और जहाँ पे आपको लगे कि एक हीलिंग क्राइटेरिया से आप बच्चे को ट्रीट कर रहे हो, उस तरीके से पेडागोजी के आंसर्स निकालो, काफ़ी हद तक आपके आंसर्स ठीक निकल जाएंगे, ठीक है। कुछ इन्होंने कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे दिए हुए हैं, इन कॉन्सेप्ट्स को थोड़ा-थोड़ा लर्निंग में डाल लो, ठीक है। Learning and acquisition, principles of language teaching, role of listening and speaking, function of language और ये सब, ठीक है। इनको है ना आप बहुत डेप्थ लेवल में मत जाना, मैं आपको पहले ही बोल रही हूँ, आप साइकोलॉजी तो कर ही रहे हो, साइकोलॉजी आपको आ ही रही है, अगर बाय चांस आपका कुछ पार्ट साइकोलॉजी का भी यहाँ पे ऐड कर भी देते हैं तो डोंट गेट पैनिक, क्योंकि थर्टी नंबर की साइकोलॉजी है तो they will not take any chance to put any question from psychology in your fifteen marks English और हिंदी पेडागोजी। तो ये तो दिमाग में से निकाल दो, सिर्फ पेडागोजी आएगी, ये बात दिमाग में डाल लो, ठीक है। नेक्स्ट है evaluating language comprehension and proficiency. ये आपका जो एस एल आर डब्ल्यू, ये जो हमारा होता है ना speaking, learning, listening, sorry reading and writing, इन चारों के बेस पे ही क्वेश्चंस आएंगे। तो आप इसमें एक होता है ना कि कौन सी, अ, कमी की वजह से हम जो है इस रिएक्ट करते हैं, तो जो डायलेक्शिया और ये सब आते हैं हमारे पास, तो ये वाले डेफिशिएंसी वाले ये सारी की सारी टर्म्स आप कर लेना ज़रूर, इनमें सारी मिलेंगी। स्पीकिंग अच्छे से नहीं हो रही है, लिसनिंग नहीं हो रही है, रीडिंग नहीं हो रही है, राइटिंग नहीं हो रही है, तो वो आप अच्छे से कर लेना और मैं यूट्यूब पे भी करा दूंगी आपको, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास लास्ट जो पार्ट रह गया वो क्या है, टीचिंग लर्निंग मटीरियल्स, यानी कि वो कहाँ कहाँ से लर्निंग कर सकते हैं, ठीक है। टेक्स्ट बुक है, मल्टीमीडिया मटेरियल्स हैं जिसमें आपकी ऑडियो वीडियो और ये सब आ जाती हैं, ठीक है। Then multilingual resources of the classroom होते हैं, जैसे कि उसमें आप, अ, इंग्लिश और हिंदी और पंजाबी जैसे बहुत सारे लैंग्वेजेस पढ़ते हो, वो रिसोर्सेज जो हैं वहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं। रिमीडियल टीचिंग होती है कि अगर कोई ठीक से नहीं कर पा रहा है तो उसको किस तरीके से और बेहतर किया जा सकता है। तो बिल्कुल आपका पोर्शन जो ये रहता है सी टेट लेवल से थोड़ा सा ऊपर मैं कहती हूँ, हो सकता है थोड़े से के वी एस के क्वेश्चंस को देखना ज़रूरी पड़ेगा आपको, ताकि आप पैडागोजी को अच्छे से समझ पाएँ। यहाँ तक बात बताओ मुझे समझ आ गई? अभी तक थोड़ा रिलैक्स लग रहा होगा कि भाई ठीक है, बहुत हैवी सिलेबस नहीं है, चेंज है, दैट इज़ द मैटर. वहाँ पे आप पैनिक कर रहे होंगे कि चेंज हो गया, चेंज हो गया। बच्चे चेंज हो जाता है, कोई बात नहीं, कुछ तो न्यूनेस लेकर आएगा ना, नोवेल्टी तो होनी चाहिए ना हर चीज़ में। वो ले आया, काफ़ी दिनों से, सालों से ये पैटर्न चल रहा था, सोचा थोड़ा चेंज कर दें। अब यहाँ पे बच्चे क्या करेंगे, गलतियाँ करेंगे। आप यूट्यूब की तरफ बहुत ज़्यादा मत भागना, मैं एक यूट्यूबर हूँ फिर भी मैं एक सलाह दे रही हूँ, यूट्यूब की तरफ ज़्यादा मत भागना। कुछ एक चीज़ें गाइडेंस के लिए ठीक हैं, ज़रूरी हैं, देख लेना, लेकिन सेल्फ स्टडी मत छोड़ना, बुक्स को मत छोड़ना। Books are really very good friends, तो उनको आप साथ लेकर के चलिएगा। और ऐसी ही ये सारी चीज़ें जो हैं आपके हिंदी के लिए हैं, हिंदी की चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इंग्लिश के मेन सब्जेक्ट के जो सिलेबस है उसके बारे में। ये देखो, ये पिक्चर मैंने यहाँ निकाल ली है उसकी पीडीएफ से। इसमें भी क्या है, आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन मिलेगा, उसमें प्रोज और पोम में से दो आ सकते हैं, वन या टू। अब देखो यहाँ पे श्योरिटी इसके दे दी है, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं मिलेंगे। दूसरा कि to assess the candidates ability to comprehend, analyse and interpret text. वही चीज़ हुआ, जो टेक्स्ट दिया हुआ है उसी के बेस पे आपके लिटरेरी क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि ये बताओ कि इस लाइन में हमारे पास कौन सा लिटरेरी डिवाइस है, ये पूछ लिया, ठीक है। राइम स्कीम पूछ सकता है, आपको राइटर पूछ सकता है लाइन्स का राइटर कौन है, ठीक है। आपके जो एन सी ई आर टी की बुक्स हैं वहाँ से भी वो, अ, प्रोज निकाल सकता है, पोम निकाल सकता है, तो वो भी आपको थोड़ा सा अच्छे से देखनी पड़ेंगी, है ना। तो इसमें क्या रहेगा, आपका टेक्स्ट बेस एनालाइज करना होगा और उन्हीं टेक्स्ट के बेस पे आपको है आंसर करना पड़ेगा। दूसरा क्या है, लैंग्वेज। लैंग्वेज में फिर आपकी पेडागोजी आ गई। जब आप पेडागोजी कॉमन सेक्शन के लिए कर रहे हो तो वही पेडागोजी क्या यहाँ काम नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी। आपका मेन सब्जेक्ट अगर हिंदी और इंग्लिश है तो बहुत फ़ायदा हो गया है आपको, ठीक है। लेकिन अदर देन दीज सब्जेक्ट्स है तो आपको थोड़ी सी और मेहनत करनी पड़ेगी, पर कोई बात नहीं, मेहनत ही करनी है ना, वो तो आपके हाथ में है, आप कर सकते हो, ठीक है। तो पेडागोजी ऑफ इंग्लिश में aims and objectives of teaching English at secondary level, आपको स्पेसिफिकली इंग्लिश पे ध्यान देना पड़ेगा। Methods and approaches of teaching English language, ठीक है। मेथड देख लेना इसके अंदर, डायरेक्ट मेथड है, इनडायरेक्ट मेथड है, ठीक है। और वो सब अप्रोचेस देखनी पड़ेंगी, कौन कौन सी अप्रोच होती हैं। मैं कोशिश करूँगी आपको करवाने की यूट्यूब पर भी, ठीक है। टीचिंग एड्स आपको देखनी है एंड यूज़ ऑफ आईसीटी, ठीक है, वो आपको देखना है क्लासरूम में किस तरीके से आप जो है आईसीटी यूज़ करके बच्चों को नॉलेजेबल बनाते हो। सेकेंड पार्ट हमारे पास ग्रामर एंड यूसेज है, तो ये तो कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात है ही नहीं। ग्रामर एंड यूसेज तो आप पहले से प्रिपेयर कर ही रहे थे, आपको पता था ना ये तो आएंगे ही आएंगे, तो इसमें तो कुछ भी चेंज है ही नहीं, ये तो आप करते चले जाओ। बेसिक फोनेटिक्स ये भी आप कर रहे हो, word formation, vowel and consonant sounds and simple transcription बिल्कुल कर रहे हो, ये भी आप कर ही सकते हो, कोई इतना इशू है ही नहीं। लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि पेडागोजी ऐड हुई है भाई, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। आप प्लीज़ मान के चलिए कॉम्प्रिहेंशन पहले भी आते थे, दो कॉम्प्रिहेंशन आते थे, एक प्रोज आता था, एक पोएम आती थी, वही चीज़ें हैं, ग्रामर आती थी, वही चीज़ें हैं। देखो लिटरेचर इसने क्या बोला है, सिक्स टू टेन तक का है और डिफ़िकल्टी लेवल जो है यूजी लेवल तक का भी हो सकता है अंडर ग्रेजुएट का। यानी कि आप सिर्फ क्या करें, प्लस वन प्लस टू की बुक्स पढ़ लें, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, प्लस वन प्लस टू की बुक्स उठा लो, ठीक है, और आपका जो बीए लेवल में आप करके आए हो उनमें से ही बस स्टोरी पता होनी चाहिए, कैरेक्टर्स, सेकंड थिंग आपको जो नेम है चैप्टर का वो और उसका राइटर। इससे ज़्यादा आप बीए लेवल पे मत छोड़ना, ठीक है। मतलब कि आप ये समझ लीजिए टीजीटी लेवल अगर आप कर रहे हो तो इससे ज़्यादा आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। थर्ड थिंग, अगर हम पीजी लेवल की बात करते हैं तो पीजी लेवल में आप क्या करें, वो पीजी लेवल दिया हुआ है, है ना। आप सोच रहे होंगे कि पीजी लेवल की अगर बात करें तो उसमें फिर एम ए वन और टू में आपने जो किया है आप उन्हीं बुक्स में से ही उठा करके लेकर के चलिएगा। जो मेन राइटर्स होते हैं आप उनको थोड़ा सा डीपली स्टडी कर लीजिएगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। बाकी सारी की सारी चीज़ें हंड्रेड परसेंट सेम हैं। English pedagogy, grammar and usage, literature में बस यहाँ पे पीजी लेवल उन्होंने लिख दिया है और यहाँ पे आपका प्लस टू तक आ जाएगा, ठीक है। तो ये है आपका syllabus discussion. अगर फिर भी आपको कहीं कोई डाउट लगता है कि मैं ये चीज़ें कवर नहीं कर पाऊँगा या कर पाऊँगी और किस तरीके से कवर करूँ, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता पूछिए, मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई करूँगी, ठीक है। कहीं पर भी बिल्कुल भी मोराल डाउन नहीं करना है, बल्कि आपको तो खुश होना चाहिए कि आप ऐसी स्टेज पर हो जहाँ पे आपको वन मंथ मिल रहा है पूरी तरीके से प्रिपेयर करने के लिए, ठीक है। और ये तो एक पहला पड़ाव है, आप पहला पड़ाव निकालेंगे तब और ज़्यादा हिम्मत आएगी आपको दूसरा पड़ाव पर भी तैयारी करने के लिए। तो all the best to all the students, जो भी स्ट्रीम के आप स्टूडेंट्स हैं, चाहे इंग्लिश है, हिंदी है, कॉमर्स है, साइंस है, मैथ्स है, for every one my good wishes are there. और आप अच्छे से तैयारी कीजिए, जितना मुझसे हो पाएगा मैं आपकी हेल्प करूँगी, ठीक है। और इसी तरीके से हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। Thank you very much for being with us.